इतने दिनों से जिस दिन का इंतजार था, आखिर वो आज आ ही गया। बाजारों में आपको अलग ही रौनक दिखाई दे रही है। हर तरफ खूब साजो सजावट है, यानी कि छठ का त्योहार है। बता दें कि आज छठ का तीसरा दिन है जो महत्वपूर्ण होता है। Chhath पूजा में भगवान सूर्य देव की आराधना की जाती है। छठ का त्योहार पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड में जोरों शोरों से मनाया जाता है। छठ की शुरुआत नहाए खाए से होती है और आज छठ के तीसरे दिन डूबते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाएगा, जो कि सबसे जरूरी है। और इसका समय क्या है और इसका समय क्या है वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। आइए आपको बताते हैं कि कौन से शुभ मुहूर्त में आपको सूर्य को अर्घ देना है। सबसे पहले आपको बता दें कि चार दिवसीय छठ पर्व पूजा की शुरुआत हो चुकी है। आज इस पूजा का तीसरा दिन है और इस दौरान उपासक पवित्र नदी और सरोवर में स्नान ध्यान कर सूर्यदेव की उपासना करते हैं। जो लोग इस व्रत को रखते हैं उन्हें छठ माता का विशेष आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस बार छठ पूजा की शुरुआत सत्रह नवंबर से हुई है और इस पर्व की शुरुआत नहाई खाई के साथ होती है। इसके बाद खरना, अर्घ्य और पारण किया जाता है। इसमें विशेष तौर पर सूर्य देवता और छठ माता की पूजा की जाती है। ऐसा माना जाता है कि इनकी पूजा से संतान प्राप्ति, संतान की रक्षा और सुख समृद्धि का वरदान मिलता है। चार दिनों तक चलने वाला ये महापर्व मुख्य तौर पर बिहार, झारखंड, यू पी और दिल्ली में भी खूब मनाया जाता है। उन्नीस नवंबर यानी आज छठ पूजा का तीसरा दिन है। आज संध्या अर्घ्य दिया जाएगा। आज छठ के तीसरे दिन डूबते हुए सूर्य को अर्घ्य दिया जाएगा, जिसका समय पांच बजकर छब्बीस मिनट पर होगा। आज से घाट पर लोगों की आपको भीड़ दिखने लगेगी, क्योंकि वहां पर लोग इकट्ठा होने लगेंगे। आज का दिन मुख्य होता है, यानी छठ के तीसरे दिन डूबते हुए सूरज को अर्घ्य दिया जाता है। आज से दिन व्रती शाम के पूरी श्रद्धा से पूजा करती हैं। इस दिन बांस का टोकरा सजाया जाता है, जिसे दौरा कहते हैं। इसमें सूरत अर्घ्य दिए जाने वाला सूप रखा जाता है, जिसको लेकर परिवार के सभी सदस्य साथ में घाट पर जाते हैं और डूबते सूरज को अर्घ्य दिया जाता है। बता दें, इसे संध्या अर्घ्य भी कहते हैं। शुभ मुहूर्त पर सूर्य को जल चढ़ाया जाता है। आइए आपको बताते हैं कि सूर्यास्त और बीस नवंबर को सूर्योदय का सही समय क्या है। दिल्ली में जो आज सूर्यास्त का समय है वो शाम पाँच छब्बीस पर है, जब सूर्य को अर्घ्य दिया जाएगा। और कल सुबह उगते हुए सूरज को जिसे अर्घ्य दिया जाना है उसका समय है छह बज के सैंतालीस मिनट। इसी तरह मुंबई में आज सूर्यास्त का समय पाँच बजकर उनसठ मिनट पर है और कल सूर्योदय का समय छह बजकर अड़तालीस मिनट पर। पटना में आज सूर्यास्त का समय चार बजकर उनसठ मिनट पे, कल सूर्योदय का समय छह बजकर एक मिनट पे। भागलपुर में आज सूर्यास्त का समय चार बजकर बावन मिनट पे, कल सूर्योदय का समय छह बजकर दो मिनट पे। वाराणसी में आज सूर्यास्त का समय पाँच बजकर आठ मिनट पे, कल सूर्योदय का समय छह बजकर अट्ठारह मिनट पे। और कोलकाता में सूर्यास्त का समय चार बज के इक्यावन मिनट पे, कल सूर्योदय का समय पाँच बजकर बावन मिनट पे। जाहिर है कि आज डूबते हुए सूर्य को अर्घ्य दिया जाएगा और प्रसाद अर्पित किया जाएगा। कल सुबह उगते हुए सूरज को अर्घ्य देने के बाद व्रत का समापन होगा। छठ एक लौता ऐसा पर्व है जहां अस्त होते सूरज को जल देने की परंपरा है।
अभी के लिए फिलहाल इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए oneindia hindi.